Hello students, welcome to online classes of RL Academy. Students, अपन राइटिंग चैप्टर में article and speech सीख रहे थे। कुछ टॉपिक्स पर अपन article and speech सीख चुके हैं। अगर आपने उन वीडियोस को वॉच नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उस सारी वीडियोस के लिंक डाल रहा हूँ, वहाँ से आप उन वीडियोस को वॉच कर सकते हो। उसके बाद आज की वीडियो उस पर चर्चा करते हैं। आज की वीडियो में अपन article सीखने वाले हैं और article जिस टॉपिक पे अपन सीखने वाले हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। हालांकि 2018 के अंदर ये article पूछा हुआ है, लेकिन फिर भी एग्ज़ाम में पूछे जाने की संभावना पूरी पूरी है। तो जिस टॉपिक पे अपन यानी कि article सीख रहे हैं उस टॉपिक का नेम है health is wealth, कि स्वास्थ्य ही धन है, या how to keep fit, अपने आप को फिट कैसे रखे, ये भी आ सकता है, या a healthy body has a healthy mind, कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है। इन तीन जो टाइटल्स को यानी मैं बता चुका हूँ, इन तीनों टाइटल्स के अंदर कोई भी यानी कि एग्ज़ाम के अंदर पूछा जा सकता है। वैसे 2018 के अंदर जो टाइटल दिया गया था जिस पे आपको article लिखना था, उस टाइटल का नेम था a healthy body has a healthy mind. तो ये मत समझिए स्टूडेंट्स की आ गया है तो यानी वह दोबारा नहीं आएगा, क्योंकि दो साल से देख रहा हूँ एक लेटर टू एडिटर है वो दो साल से रिपीट किया जा रहा है। 2018 में भी यानी कि आया था, 2019 में भी आया था और 2020 के अंदर भी वो आ गया। तो ये तो 2018 में आया हुआ है तो दोबारा पूछा जा सकता है। तो चलो अपन स्टार्ट करते हैं ArticleWriting. तो सबसे पहले स्टूडेंट्स, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, कोई भी आप article लिखे नए पेज से स्टार्ट कीजिए। ऊपर ही ऊपर आप क्या लिखोगे, जिस टॉपिक के बारे में आप article लिख रहे हो उसको कैपिटल लेटर के अंदर लिखिए, थोड़े बड़े अक्षरों में लिखिए और उसको अंडरलाइन कर दीजिए। तो जैसे कि अपन ने लिखा है health is wealth या how to keep fit, या आ जाए a healthy body has a healthy mind. जो भी टाइटल एक क्वेश्चन में दिया है आप उसके अकॉर्डिंग लिख देना। उसको बाद में क्या कर लेना, अंडरलाइन कर देना और नीचे वाली लाइन में जो भी article लिख रहा है वो बाई लगा करके अपना नेम लिख देगा। अगर क्वेश्चन में कोई नाम दिया है तो आप वो लिख देना, वरना आप कोई भी नेम लिख सकते हो। ठीक है स्टूडेंट्स, अब अपन शुरुआत करते हैं। तो शुरुआत इस तरह से करेंगे कि this is well known old proverb that, ये एक अच्छी तरह से जाने जाने वाली पुरानी कहावत है कि health is wealth, कि स्वास्थ्य ही धन है। कि this is well known old proverb, ये एक अच्छी तरह से जानी जाने वाली पुरानी कहावत है कि health is wealth, स्वास्थ्य ही धन है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब अगली लाइन ये है कि it is always, it is, it means that, कि इसका मतलब यह है कि इट इज़ ऑलवेज बेटर, कि ये हमेशा बेटर होता है टू बी हेल्थी, हेल्थी होना, देन किससे, वेल्थी से, धनवान होने से। तो कहने का मतलब health is wealth, स्वास्थ्य ही धन है। इसका मतलब यह है कि इट इज़ ऑलवेज बेटर, कि ये हमेशा बेटर होता है टू बी हेल्थी, कि स्वस्थ रहे, देन किससे, वेल्थी से, कि धनवान ना हो तो काम चलेगा लेकिन स्वस्थ ना हो तो काम नहीं चलने वाला है। तो हेल्थी होना वेल्थी से ज़्यादा बेटर है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब उसके बाद लाइन लिखेंगे it is also perfectly right that, और ये भी पूर्ण रूप से सही है कि ये HealthyBodyHasAHealthyMind, कि एक स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है। ठीक है स्टूडेंट्स, यह आप लिख दोगे। अब आगे क्या लिखोगे, a man may be rich, एक आदमी धनवान हो सकता है। He may have all the luxurious of life, he may have, उसके पास हो सकते हैं all the luxurious of life, जीवन के जितने भी ऐशो आराम है वो उनके पास हो सकता है। बट विदाउट गुड हेल्थ, लेकिन बिना अच्छे स्वास्थ्य के, ऑल हिज वेल्थ, उनके पास जितना भी धन है, एंड लग्जरियस, और जो लाइफस्टाइल है, ऐशो आराम वाला जो जीवन है, आर क्वाइट यूजलेस, वो एकदम से बेकार है। तो कहने का मतलब एक आदमी धनवान हो सकता है, उनके पास जीवन की हर सुविधाएँ हो सकती है, लेकिन उनके पास अगर अच्छा स्वास्थ्य नहीं है तो वो सारी वेल्थ और जो, अ, सुविधाएँ हैं वो क्या है, एकदम उनके लिए बेकार है। अब आगे क्या लिखोगे, अ, इसके आगे लिख दोगे विदाउट गुड हेल्थ, बिना अच्छे स्वास्थ्य के, वन कैन नॉट इंजॉय, कोई भी इंजॉय नहीं ले सकता, द कंफर्ट ऑफ लाइफ, अपने जीवन के जो ऐशो आराम है उनका आनंद नहीं ले सकता। ठीक है students, but of a man, लेकिन एक ऐसा आदमी हैज़ गुड हेल्थ, जिनके पास क्या है, अच्छा स्वास्थ्य है, इवन यहाँ तक if he has no wealth, उनके पास क्या नहीं है, धन, धन नहीं है, तो ही कैन बी हैप्पी, वह हैप्पी रह सकता है, एंड इंजॉय लाइफ, और जीवन का आनंद ले सकता है। कहने का मतलब क्या है कि जीवन का आनंद लेने के लिए धन की ज़रूरत नहीं है, अच्छे स्वास्थ्य की यानी कि ज़रूरत है। ठीक है स्टूडेंट्स, ऐसा आप लिख दीजिए। अब उसके बाद आप पैराग्राफ चेंज कीजिए और ऐसा जीवन मतलब अपने आप को अब लिखेंगे फिट कैसे रख सकते हैं, अपने आप को स्वस्थ कैसे रख सकते हैं। तो योगा भी है बच्चों, योगा के द्वारा रख सकते हो और, और भी यानी अच्छी चीज़ें हैं जिनके द्वारा आप क्या कर सकते हो, अपने आप को फिट रख सकते हो। तो दूसरे पैराग्राफ में आप इस तरह से लिखोगे कि देयरफॉर इस कारण in order to keep fit, यानी कि अपने आप को फिट रखने के लिए, एंड इंजॉय गुड हेल्थ, और अच्छे स्वास्थ्य का इंजॉय करने के लिए, we should take regular exercise, हमें रेगुलर क्या करना चाहिए, एक्सरसाइज करना चाहिए, व्यायाम करना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, कि अपने आप को फिट रखने के लिए, स्वस्थ रखने के लिए क्या करना चाहिए हमें, we should take regular exercise, हमें रेगुलर व्यायाम करना चाहिए। अब अगली लाइन है we should also take part in games, और हमें क्या करना चाहिए, we should also take part, हमें टेक पार्ट, हिस्सा लेना चाहिए, पार्टिसिपेट करना चाहिए, किसके अंदर, गेम्स के अंदर एंड स्पोर्ट्स के अंदर, खेल कूद के अंदर हमें क्या करना चाहिए, हिस्सा लेना चाहिए। टू मेंटेन गुड हेल्थ, ताकि अच्छा स्वास्थ्य यानी कि बना रहे, उसका मेंटेन रह सके, संतुलन बना रहे। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए द गेम्स एंड एक्सरसाइज है makes us physically and mentally active, कि गेम और एक्सरसाइज है वो हमें बनाता है शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से एक्टिव बनाता है, अलर्ट सजग बनाता है एंड स्ट्रॉन्ग मजबूत बनाता है। ये बातें आपको बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अपन importance of games and sports है ये article सीख चुके हैं। तो आप लिख दोगे कि गेम्स और एक्सरसाइज है वो हमें क्या बनाता है, फिजिकली एंड मेंटली एक्टिव बनाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अलर्ट बनाता है, सजग करता है हमें और स्ट्रोंग बनाता है। They keep us hale and hearty. Hale and hearty का मतलब क्या होता है बच्चों बच्चों कि ये जो चीज़ें हैं वो हमें चुस्त और तंदुरुस्त बनाते हैं। कि गेम और स्पोर्ट्स है वो हमें हेल एंड हार्टी मतलब चुस्त एंड तंदुरुस्त यानी बनाते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस, इसके अलावा we should not eat और ड्रिंक टू मच, कि वी शुड नॉट ईट, हमें नहीं खाना चाहिए या पीना भी नहीं चाहिए, टू मच ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, मतलब आवश्यकता से ज़्यादा हमें खाना भी नहीं खाना चाहिए अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए, और ज़्यादा पीना भी नहीं चाहिए। अब आगे क्या लिखोगे, we should take the right amount of food, और हमें लेना चाहिए राइट अमाउंट में खाना लेना चाहिए, रिक्वायर्ड बाय our बॉडी, हमें उतना ही खाना लेना चाहिए जो किसको रिक्वायर है, किसको ज़रूरत है, हमारी बॉडी को ज़रूरत है। अगर स्टूडेंट्स ये स्पीच आ जाए तो लास्ट में आप थैंक यू लिख देना और शुरुआत में वही लाइंस जो गुड मॉर्निंग वाली जो लाइंस थी वो आप लिख देना। आप तो आप स्पीच भी कर सकते हो, article भी कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ बच्चों ये जो article है आप सबको समझ आ गया होगा। अगर आपको article समझ आ गया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर्स कर दीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you very much.